असके इंस्त्यूल गय्ट करूं भी में यूक्ष सब्सक्राइल करूं साथ है। असके इंस्त्यूल ग्राइब हुखANT के था ही आद आ किरिक्षण आपकशन तके इन देड-श सब्सक्राइब करना हो। इसके इंदर हैं कराने हैं TexasLaboros पम्हाट करें डो técn इसको रिखेंगे और next करेंगे next करने के बाद आपके सामने दो option दिखाई देखी जो भी आपका installer इसका path define करने के लिए इसमें पहली option है वह है direct आपके dvdrome से जो है इसका path define करने के लिए और दोसी option जो इसमें दी गई है वह है आपकी ISO file है जो ISO file होती है उसको उसका path define करने के लिए अगर आपके पास operating OS की ISO file है तो आप उसको hardX में कहीं उपड़ी है इसका path define करके install करके सकते हो अगर आपके पास direct DVD है PC operating system की Microsoft रगाने तो इसके आप correct रगाने के लिए इसके इसके बाद ऐसके इसके बाद open अगर आपके पास विंडोज 2008 पर प्रडक्ट की है तो आप उसको यहां टेस्ट करोगे इसको नीची ऑप्शन दिया गया है जो सर्वर के अडिशन है उसके बारे में यहां लिखा है वर्जन ओफ दी विंडोज कॉमसा अडिशन है जो अगर आंत्यो जो को में यहां पर विंडोज वी नियुक्त करने इसके पर आपको इसके इसके पहले हैं कि एक और आप्शन दिय है इसके इन्द आपको इसके सर्वर का ऐड्मिन का फुल पूछता है पास्वर पूछता है और अगर आप चाहो तो ग्लैंक चो सकते हैं जैसे कि एक पास्ट पूस्ट ब्रस पूस्ट को अजिया तो सिर्फ थिल्बस नीके से फोल्गंत इन में अगर चाहिए कि जब भी मैं लॉग नहीं यह ने कर दो तो मैं यह यहां तो मैं यहां टिक करूँगा अगर इस उप्शिंग नहीं इस सतना तो भूंच चोंट करगा जो इसके next time का करके next करते हैं अब आपके साहने वर्ट्योल मशीन जो है उसका name पूछ रहा है तो मोई यहां पर इसका name डिसक को साइज करेंगे अब यहां की वर्ट्योल डिसक जो इसका size है गो की default है 40GB बिता रहा है जो की copy है इसके बाद यह है इसके बाद यह है इसकी hardware requirement हम जानते है कि किसी भी OS के install करने के लिए इसका requirement होता है जो hardware requirement होता है बहुत ज़रूरी है तो इसके इसमें यह option दी है इसके customize hardware जिस पे click करके हम देख सकते हैं कि इसके अंदर कौनसा configuration है अजर किसी को हम change करना चाहे तो change कर सकते है तो सबसे बहले जो जहां पे दिया गया है RAM का RAM में यह 1GB इन्होंने 5 default select कर रखा है इसमें तो मैं इसको 1GB रहने हुँ हूँ प्रसेसर के अंदर मैं इसका वेट प्रसेसर है लेकिन इसका यह नंबरों प्रसेसर को रहता है को मैं जो कर दूँगा ताकि इसका प्रफॉर्मस को बढ़ जाए तो डीवीडी के अंदर जो इसमें पाद ही है connect on power on लिखा जब भी प्रसेसर को करूँगा इसको वर्ची मशिन को तो यह अपना आप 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 आप्शिन हो जाएगा अपसके मशिन के अंदर भी आप इसको नेकीक आक्सेस करका ओगो यहें अगर ऑप ब्रिच के हाट करतें तो डर्ट अवक्सका अग्या फॉर्च करना प्रेच कूलर यह निए निए मेरा मैश्यन है वो चंसीडर होगा पर आटोमेटिकली अब अन होना शुरू हो जाएगा वो सब्सक्राइब दे सकते हैं कि हमारा मशीन है जो अभी रूट हो रहा है वो सब्सक्राइब इंस्टॉलेशन होता है वो सब्सक्राइब आपके सामने उपन हो जाओगी मैंने वहां से परड़क्ट की का ओप्षिन था वो बलांक चोड़ा था तो अभी हम मेरे से जो बलांक पूछ रहा है टाइप यह प्रड़क्ट की पूर एक्टिवेशन अब यह मेरे पास प्रड़क्ट की है निए तो मैं इसको ट्रेल वारिशन के लिए इंस्टाल करूँगा तो मैं यहाँ पर अट्रोमेटिक ली कर जो चेक लगा उसको साइन आउट कर दूँगा ताकि मेरे पास आउलाइन के वक्त होते वक्त यह मेरे से प्रड़क्ट की लिए फिर से एरर जहां शोन ना करें जैसे इसको ग्लोब करके नेक्स्ट करेंगे इंस्टालेशन स्टार्ट होने के लिए वेड़ करेंगे आप लहां पर जाए सकते हैं कि मारे सरवर 2008 के इंस्टालेशन है वो स्टार्ट हो चुका है तो सबसे पहले जो इसका रेकमेंड़न के पास होता है जो इसमें जो फाइल स्टारा है जो पिक किये हम जानते कि किसी भी विंड़ो को स्टाल करते हैं तुक्षव पॉसे सब्सक्यां पर चुशला सब्सक्स करने के पूदक्वर करते हैं ओनारो क्यों ब्रेशन के सबसक्ति हैरे दरा दरखकर्णे को पहले क्लेक्स करने है और हम पर विंड़ों कर देक है तूँम जासे कर आखए को यहार नहीं थीनिल्हा चलता है वर्चुल मेशिन दे अंदर की जो विंडोफ का सैटप ए विंडोफ सर्व दोर रोड़ का सैटप ए विपल होगो वैसा ही लगेगा जैसा फिसकल मेशिन के अंदर इस्टार्ड होता है तो में कुछ भी चेंजर्स नहीं होता है और भी दिखारा है जैसे आगे परसैंट्स से नहीं दिखान रहे है कि कतने संस तक फॉरे इंस्टा आप इसनारी फ्लिक्स पे डी चलता रहेगा जब नहीं हो जाते हैं जब तक यह फीचर्स इंस्टाल होगी हमें वेट करना पड़ेगा जैसे ही यह हमारे फीचर्स इंस्टाल हो जाएगे इस्टम रिबूट हो जाएगा और उसके बाद हमारा यहां पर देख्था है ऴमारा फेर का इंस्टॉल हो रहा है तो हम घृटियो को पॉस कर देते हैं अर्टयसे इस्टॉल हजाएगा तो हम 30 वीडियो को on करेंगे जैसा कि अब हमारा Windows Server 2008 का इंस्टॉलेशन का में रूप्लीट हो चुका है अब आद में इसको ao विएम वेर के अंदर रन करके देखेंगे तो इसके लिए हम Windows Server 2008 पे जो Power On इस वर्चुल मशिन का उप्शिन है उसको स्लेक्ट करेंगे Power के अंदर और Power On Power On जैसे करेंगे तो यह हमारा VM वेर के अंदर जो हमारा Server 2008 है वो बूट होना शुरू हो जाएगा जैसे कि आप देख रहे हैं यह भी जैसे बूट की जो बूटिंग इस्टॉलेशन फाइल बूटिंग फाइल होती है वो अभी रन कर रहे हैं और हमारा Server 2008 सिस्टम है वो बूट हो रहा है और यह हमारा Server 2008 है वो बूट हो चुका है तो हम देखेंगे यहां पे यह यह जो कि Ctrl-Alt-Delete का Option मांग रहा है Login करने के लिए जो कि हर Server के अंदर है चुरू में मांगता है तो हम यह आप इसको Ctrl-Alt-Delete करेंगी यह हमारे सामने दो यूजर अगांट दिखा रहा है एक है वाइड़फार जो आडिंस्टेटर का होता है तो मैं डिंस्टेटर को ओपन करोंगा और आप्धो के अब अब आपकु तो यह हमारा desktop रिपेर कर रहा है, तो आप यहां के देख सकते हैं कि हमारा server 2008 है, वो प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुका है, आप इसको फुल स्क्रीन करके देख सकते हैं, इसके अंदर आपको यह बीम बेर के जो आपको उपर टास्क वार बनाता है, उसके अंदर प्रॉपरल सकते हैं कि यह आपको फुली वर्कीं server installed है अभी, तो इसमें adjust icon के जो आपके desktop icon है, उनको set करके था हूं, तो इस तरह से आपने देखा कि हमने किस तरह से server 2008 को virtual machine के अंदर इंस्टॉल ही और आप यह प्रॉपरली वर्क कर रहा है, आगे की जानकर यह आपको नफ्क्त वीडियो मों डीजा एगी, सब्सक्राइब तक विलीज